और आज मैं आपको इस पैकेट से अपने बालों को लंबे टाइम तक, यानी कि एक डेढ़ महीने तक कैसे काला बना सकते हैं वो मैं बताऊँगी। और इसमें आपको बिल्कुल भी झंझट करने की ज़रूरत नहीं है, इसे सिर्फ पानी में घोलना लगाना है। यह है पतंजलि का केश कांति हर्बल मेहंदी, बहुत ही अच्छा है ये बालों के लिए। अच्छा, ये उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जिन लोगों को हर्बल डाई बिल्कुल सूट नहीं करती है, वो लगाते हैं उनके बालों में कलर नहीं आता, बाल बहुत ज़्यादा हार्ड हो गए हैं, तो उनके लिए बहुत ही अच्छी है ये। और इसे चलिए अब बनाने का तरीका मैं आपको बता देती हूँ इसे कैसे बनाना है। इस तरीके से इसे अपने बालों के अकॉर्डिंग आपको लेना है। और मैं एक और बात बता देती हूँ, आप इसे ज़्यादा मत लीजिएगा, इसे आपको चाहे आपकी एज कितनी भी है, आप इसे सिर्फ एक चम्मच लीजिएगा। ये एक चम्मच आपके बालों में पूरे बालों को कैसे कवर करेगी मैं वो आपको बताऊंगी। तो इसके लिए सिर्फ आपको एक चम्मच पतंजलि हिना लेनी है। अब बहुत लोग कमेंट करेंगे, सोचेंगे कि ये तो केमिकल वाली होती है, इसमें तो बहुत ज़्यादा केमिकल होता है, लेकिन मैं आपको इस इसे किस तरीके से लगाएँ जो आपके बाल ना लंबे टाइम तक काले बने रहे और आपको इसके जो इसमें जो आप थोड़ा बहुत केमिकल है उसका कोई भी साइड इफेक्ट ना हो। ये मोस्टली उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है जिन लोगों के बालों में डाई का कलर नहीं आता है। अगर आप हर्बल डाई लगाते हैं, कलर अच्छा आता है, तो आप इसे यूज़ ना करें। ये उनके लिए बहुत अच्छी है जिनकी एज बहुत ज़्यादा है, जिन्हें डाई लगाना बनाना बहुत झंझट लगता है, तो वो इसे लगाकर अपने बालों को काला बना सकते हैं और उन्हें बार बार डाई लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसके लिए देखिए एक चम्मच मैंने पतंजलि की जो हिना है वो ली है और इसमें आपको मिलानी है मेहंदी। मेहंदी आपके पास जो भी अवेलेबल है आप ले लीजिएगा, उसमें नेहा मेहंदी, ग्रीन वाली, नुपुर मेहंदी, जो भी आपके पास है, आप जो भी हिना यूज़ करते हैं वो हिना इसमें थोड़ी सी ज़रूर मिलाएं। इससे क्या होगा, एक तो ये आपके सारे बालों में लग जाएगी और दूसरी बात, इसे लगाने के बाद ना जब आप इसे हिना में मिक्स करके लगाएंगे तो इसका जो, जो भी इसमें थोड़ा बहुत केमिकल है वो उससे आपके बालों पर कोई भी साइड इफेक्ट नहीं होगा। क्योंकि मैंने बहुत बार देखा है, मैंने बहुत यूट्यूब यूट्यूबरों को देखा भी है, वो डायरेक्ट इसे पानी में घोल कर बोलते हैं कि इसे लगा लीजिएगा, लेकिन ऐसा बिल्कुल नहीं करना। आपको इसमें हिना लगाकर मिक्स कर कर तभी आपको लगानी है इसे। तो इसमें मैंने एक चम्मच पतंजलि की हिना ली है, इसमें दो चम्मच के करीब लगभग मैं जो नुपुर की मेहंदी है वो लूँगी। ये देखिए मैंने दो चम्मच के करीब इसे ले ली है। हिना मिलाने से इसमें कोई भी साइड इफ़ेक्ट आपको नहीं होगा, अच्छा रिजल्ट रहेगा, बाल काले रहेंगे। और अब हम इसमें डालेंगे पानी। आप या तो आप इसे प्लेन पानी में घोल लीजिएगा, अगर आप प्लेन पानी में घोलना नहीं चाहते हैं, अगर मैंने आपको बहुत सारे सीरम बताए हैं तो आप इसे किसी भी सीरम में भी घोल के अपने बालों में लगा सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिजल्ट है इसका बालों में। और कितनी बार ऐसा होता है, मेरी एज भी काफ़ी है, ज़्यादा ज़्यादा इतनी ज़्यादा भी नहीं है, मतलब मैं थर्टी फाइव हूँ, लेकिन मैं भी अगर मुझे लगता है इंस्टेंट मुझे कहीं जाना है, मेरे पास बिल्कुल टाइम नहीं है या मैंने हिना नहीं लगाई है, बहुत बार हो जाता है। और सर्दियों में तो ख़ास तौर से, क्योंकि ठंडे में हिना लगाना बहुत मुश्किल हो जाता है, इसलिए तो इस तरीके से मैं भी इसे यूज़ करती हूँ। और ये इतनी अच्छी है कि इसे आप 10 से 15 मिनट में ही अपने बालों को काला बना सकते हैं। ज़्यादा टाइम लगाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि सर्दियाँ बाद जैसे आगे आगे आ जाएंगी तो उसमें तो और भी ज़्यादा झंझट पड़ता है। और ये देखिए इस तरीके से हम इसका पेस्ट बना लेंगे।
इस तरीके से देखिए, अच्छे से मैंने इसे मिक्स कर लिया है और बस आपको कुछ नहीं करना है। और इसका एक फ़ायदा ये भी है, अगर बाय चांस आपने ऑयल लगाया हुआ है तो आप इसे ऑयल, हल्के ऑयल वाले बालों में भी अप्लाई कर सकते हैं तो उसका कलर आ जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपने ऑयल लगाया है और आप इसे लगा लेंगे तो कलर नहीं आएगा। ऑयल के बाद भी इसका कलर आ जाता है तो इसे ट्राई कीजिएगा और इसे लगाकर आप अपने बालों को कम से कम भी महीने भर तक, गारंटी मैं आपको देती हूँ, एक महीने तक भी आप इससे सफ़ेद बाल आपके नहीं दिखाई देंगे। बहुत अच्छा रिजल्ट है तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा।
और तैयार करने के बाद आप देखिए जैसे सफ़ेद बालों की जड़ें दिखाई देती हैं, ये बहुत ज़्यादा ख़राब लगती हैं। तो इन बालों में अगर आप इसे इस्तेमाल करेंगे तो एक से डेढ़ महीने तक आपको किसी भी डाई की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बस आपको ब्रश की सहायता से जिस तरह मैं आपको बता रही हूँ, इस तरीके से आपको इसे लगाना है। अच्छे से पूरे जो जड़ें दिखाई देते हैं उनको पूरा अच्छे से आप कवर कर लीजिएगा। और कवर करने के बाद जब आप इसे पूरे बालों में अप्लाई कर लेंगे तो उसके बाद लगभग आप उसे आधा से एक घंटा छोड़ दीजिएगा। इसमें मैंने नुपुर मेहंदी मिलाई है तो वो बहुत ही अच्छी है और इस तरीके से आप किसी भी हर्बल डाई को लगाकर अपने बालों को एक से डेढ़ महीने तक काला बना सकते हैं। और ये मोस्ट उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है जिन लोगों की एज बहुत ज़्यादा है और वो सर्दियों में बार बार डाई नहीं लगा सकते हैं। तो इस तरीके से लगाकर वो अपने बालों को लगभग पंद्रह से एक महीने तक काला बना सकते हैं और इसका आफ्टर का रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा है। इस जैसे मैं आपको बता रही हूँ, इस तरीके से आप पूरे बालों को कवर कर लीजिएगा। उसके बाद थोड़ी देर के लिए आप शावर कैप लगा लीजिएगा, कम से कम आधा से एक घंटा। बहुत ज़्यादा वाइट बाल हैं तो आप इसे आधा घंटा रखें और बहुत कम वाइट बाल हैं तो आप इसे पंद्रह से बीस मिनट में ही लगाकर अपने बालों को काला बना सकते हैं। बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है क्योंकि ये मैंने बहुत, जैसे बहुत ज़्यादा एज होती है या बहुत ज़्यादा ठंडा है, जो लोग डाई का इस्तेमाल नहीं कर सकते, वाइट बाल बहुत ज़्यादा हैं तो वो इस तरीके से अपने एक एक बाल को इस तरीके से काला बना सकते हैं और लंबे टाइम तक। अब आफ्टर आप देखेंगे, आफ्टर इसे लगाने के बाद जब इसको वॉश करेंगे तो इससे बहुत ही जल्दी कलर आ जाएगा आपके बालों में। और इसके बाद आप चाहे तो कोई भी नेचुरल शैम्पू का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप देख सकते हैं इसे लगाने के बाद बालों में कितना अच्छा कलर आ गया है। तो इस तरीके से आप छोटे या बड़े जैसे भी आपके बाल हैं, इसे लगाकर आप बहुत ही लंबे टाइम तक अपने सफ़ेद बालों को सर्दियों में काला बना सकते हैं। और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं है, बहुत ही अच्छी और बहुत ही नेचुरल हर्बल रेमेडी है। तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा और वीडियो को देखने के बाद लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें।